इस कहानी के कल वाले भाग में आपने देखा कि कैसे कालू कौवा अपनी पत्नी गोरी को बांझ होने के ताने देता और फिर कैसे कालू कौवा दूसरी शादी पिंकी कौवी से कर लेता है और फिर जब कालू कौवा दूसरी शादी कर लेता है तो फिर एक दिन कैसे गोरी कौवी भी माँ बनने वाली हो जाती है। देखा गोरी बहन, भगवान ने आपको भी संतान की खुशी दे दी। अब जल्दी से घर जाकर कालू को बताएं, वो भी बहुत खुश होगा और देखना अब वो तुम्हारा भी बहुत अच्छे से ध्यान रखेगा।
चिड़िया बहन, आज मुझे जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी मिली है। चिड़िया बहन, पता है जब कालू जी मुझे बांझ कहते थे तो कई बार मैंने सोचा कि मैं आत्महत्या कर लूं, परंतु ना कर सकी।
ऐसे ही शाम हो जाती है। चिड़िया और गोरी कौवी वहां से चली जाती हैं। पिंकी कौवी और कालू कौवा घर में ही थे। गोरी कौवी भी घर पहुंच जाती है।
कालू, मेरे कालू, आज हमें एक बहुत बड़ी खुशी मिली है। क्या हुआ? कोई लॉटरी लग गई है तुम्हारी जो इतना शोर कर रही हो? कालू जी, मैं माँ बनने वाली हूँ। मुझे भी आज ही पता चला है हमारे घर में भी छोटा सा अंडा आने वाला है जिससे सुंदर सा बच्चा निकलेगा। क्या? क्या तुम सच कह रही हो गोरी? तो और क्या, मैं मजाक कर रही हूँ? तुम्हारी कसम कालू जी।
पिंकी कौवी को तो जैसे सांप सूंघ गया हो, वो तो ये बात सुनकर दुखी हो जाती है।
अच्छा अब चुप कर जाओ, मुझे बहुत नींद आ रही है, मुझे सोने दो।
ऐसे रात भी हो जाती है और वो सब सो जाते हैं। दूसरे रोज कालू कौवा गोरी से कहता है,
गोरी तुम घर में ही रहो, आज से तुम्हारा भोजन भी मैं ही ले आया करूंगा। तुम मेरा भोजन लाओगे या गोरी का? पिंकी, गोरी अब माँ बनने वाली है, ये इतना उड़ नहीं सकेगी। पति जी, आप मेरी चिंता ना करें, मुझे तो चिड़िया बहन भोजन दे जाएगी। आप अपना और पिंकी का भोजन ले आए।
फिर पिंकी कौवी और कालू कौवा वहां से चले जाते हैं। वो सीधे नदी पर जाते हैं। वहां चिड़िया और कबूतर भी बैठे हुए थे। कौवे भैया, बधाई हो, गोरी माँ बनने वाली है।
हमें किस चीज की बधाई दे रही हो? जाकर गोरी को बधाई दो। बदतमीज कौवी, हम कई सालों से इकट्ठे रह रहे हैं, हम एक दूसरे की खुशी को अपनी समझते हैं। अगर गोरी के अंडा होने वाला है तो तुम क्यों इतना जल रही हो?
कालू कौवा खामोश रहता है।
और तुम्हारी शादी को भी तो कई दिन बीत गए हैं। संतान के लिए ही तो कालू ने शादी की थी तुमसे। अभी तक कोई खुशी की खबर नहीं सुनाई आपने। अब जल्दी जल्दी आप भी खुशी की खबर सुनाएं और हम आपको भी बधाई दें।
चलो कालू जी, कहीं और जाकर बैठते हैं, मुझे नहीं यहाँ बैठना इन पक्षियों के पास।
फिर पिंकी कालू कौवे को लेकर वहां से चली जाती है। गोरी बहन, ये लें भोजन, और तुम भोजन की चिंता ना करना, कबूतर भैया भी आपको भोजन दे जाया करेगा।
चिड़िया, मेरे दोस्त कितने अच्छे हैं जो मेरा इतना ख्याल रखते हैं। अब मुझे भी कुछ ना कुछ करना होगा। अगर मैंने कोई बड़ा नाटक ना किया तो फिर कालू जी गोरी से प्यार करने लगेंगे और मुझसे दूर हो जाएंगे। मैं भी माँ बनने का नाटक करती हूँ।
कौवा जो थोड़ी दूर भोजन लेने गया हुआ था वहाँ आता है, जिसे देख पिंकी कालू कौवे से कहती है,
कालू जी, आज मेरा दिल मचला रहा है। सुबह से ही मुझे ऐसा लग रहा है। माँ जी कहती थी कि जब ऐसा हो तो कोई खुशी आने वाली होती है। पिंकी, मैं समझा नहीं तुम्हारी बात। कालू जी, मैं भी माँ बनने वाली हूँ, अब समझे या अब भी नहीं? सच में? क्या सच में पिंकी? तो और क्या, अब तो मेरी दोनों पत्नियां एक साथ मम्मा बन जाएंगी और मेरे घर में दो दो बच्चे होंगे। चलो अब घर चलें।
फिर वो दोनों घर जाते हैं।
अच्छा ही हुआ चिड़िया, तुम भी यहीं बैठी हुई हो। चिड़िया और गोरी, अपनी पिंकी भी माँ बनने वाली है।
क्या? परंतु जब पिंकी नदी पर आप मुझे मिली थी तब तो आपने ये बात नहीं बताई।
मुझे भी अभी अभी पता चला है।
तो फिर आपको भी बधाई हो।
पिंकी, अब हम आपस में प्यार से रहेंगी और अपने बच्चों की अच्छे से रक्षा करेंगी।
फिर ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और एक सुबह गोरी कौवी एक सुंदर सा अंडा देती है, जिसे देख कालू कौवा तो कुछ ज्यादा ही खुश था।
गोरी, अब जल्दी मेरा सपना पूरा होने वाला है और फिर हमारे इस अंडे से सुंदर सा बच्चा निकलेगा। कालू जी, बस कुछ ही दिनों की बात है जब हमारा बच्चा हमारे इस अंडे से बाहर निकल आएगा।
पिंकी कौवी का नाटक अब तक तो अच्छे से चल रहा था, परंतु अब पिंकी परेशान हो गई थी कि अब उसका झूठ पकड़ा जाएगा। वो यही सोच रही थी कि कालू कौवा पिंकी से कहता है,
पिंकी, क्या तुम्हारा अंडा नहीं हुआ अभी तक? कितना ही अच्छा हो कि मेरे दोनों बच्चे एक साथ ही इस दुनिया में आए।
मेरे सर में दर्द है, मुझसे बोला भी नहीं जा रहा और भूख भी बहुत लगी हुई है। मैं जाता हूँ और तुम दोनों के लिए भोजन लेकर आता हूँ।
फिर कालू कौवा वहाँ से चला जाता है।
पिंकी, तुम्हारा तो पेट बता रहा है कि तुम माँ नहीं बनने वाली। मुझे तो लग रहा है कि तुम झूठ बोल रही हो।
ये सुनकर पिंकी तो डर जाती है।
न, न, नहीं नहीं, मेरा अंडा भी दो चार दिन में आने ही वाला है। अरे तुम तो डर गई, मैं तो मजाक कर रही थी। चिड़िया बहन, मुझे तो पिंकी की कुछ समझ नहीं आ रही, खाए ही जा रही है, दिन रात खाती रहती है और गोरी ने तो अंडा भी दे दिया है, उसने अभी तक अंडा भी नहीं दिया।
कौवे जी, सच बताऊं तो मुझे तुम्हारी दूसरी पत्नी शक्ल से ही झूठी लगती है। मुझे तो लग रहा है कि वो माँ बनने वाली है ही नहीं, वो झूठ बोल रही है केवल इसलिए कि तुम उसे छोड़कर गोरी का प्यार ना करने लग जाओ।
चिड़िया बहन, गोरी से बड़े जुल्म किए मैंने, भोजन तक नहीं ला कर देता था, उसने सब बर्दाश्त किया। अगर सच पूछो तो मैं दूसरी शादी करके बहुत पछता रहा हूँ।
अब पछताने का कोई फायदा नहीं है, जो होना था वो हो गया।
परंतु मुझे इतना पता चल जाए कि वो पिंकी सच में माँ बनने वाली है या झूठ बोल रही है।
आप शांत हो जाएं, आज शाम तक मैं सच आपके सामने ले आऊंगी। क्या भोजन की खोज कर ली है या अभी जाना है भोजन की खोज को?
मुझे तो ये चावलों के कुछ दाने मिल गए थे, मैं तो वापस घर जाने वाला था।
तो फिर चलो, मैं भी जाती हूँ आपके साथ। फिर चिड़िया और कौवा कालू कौवे के घर की तरफ जाते हैं।
पति जी, ले आए भोजन, मुझे तो बहुत भूख लगी हुई थी।
अंडा होने वाला है ना, इन दिनों में भूख कुछ ज्यादा ही लगती है।
चिड़िया बहन, आज तो सारा दिन मैं अपने अंडे पर ही बैठी रही हूँ।
अगर ऐसे ही अंडे पर बैठी रहोगी तो फिर तो दो चार दिन में आपके अंडे से बच्चा भी निकल आएगा। पिंकी, जरा चलो तो हमारे साथ, कालू भैया कह रहे थे कि तुम्हारा चेकअप करवाना है।
परंतु कहाँ चलूं?
चील दी के पास, और कहाँ, वही बताएगी कि अंडा ठीक तो है। गोरी तो समझ जाती है कि चिड़िया ऐसा क्यों कह रही है।
ये ठीक है चिड़िया बहन, पिंकी का चेकअप करवा ही लें और ये भी पता चल जाएगा कि पिंकी की नॉर्मल डिलीवरी है या ऑपरेशन होगा।
ये सुनकर पिंकी तो जान जाती है कि अब तो झूठ पकड़ा ही जाएगा। फिर कालू भी बोलता है,
चलो चलो पिंकी, जल्दी चलो, समय थोड़ा है, हमें शाम तक लौट कर भी आना है।
आप खामोश क्यों हैं? कुछ बोल क्यों नहीं रही हैं? बस इतना था कि पिंकी तो जोर जोर से रोने लग जाती है। वो सब पिंकी से रोने का कारण पूछते हैं।
कालू जी, मैंने आपसे झूठ बोला कि मैं माँ बनने वाली हूँ। मुझे डर था कि आप मुझे छोड़ दोगे, परंतु आज मैं सब सच बताना चाहती हूँ। कालू जी, अगर आपकी मुझसे दूसरी शादी थी तो मेरी भी आपसे दूसरी शादी ही थी। मेरे पहले पति ने मुझे छोड़ दिया था क्योंकि मैं कभी माँ नहीं बन सकती, मैं बांझ हूँ।
ये सुनकर तो वो सब हैरान हो जाते हैं।
अब प्लीज मुझे अपने घर से ना निकालना। मैं आज से गोरी बहन और आपका भोजन भी ले आया करूँगी। मुझे सब काम करने आते हैं। वो तो कालू जी ने मेरी आदतें खराब कर दी थी।
कालू जी, ये सब तुम्हारे मामा जी का किया धरा है। अब पिंकी को कुछ ना कहना। दो दाने और एक छत, इससे बढ़कर ये क्या मांगेगी आपसे। और फिर ऐसे कालू जी की आंखें खुल जाती हैं। और कुछ दिनों के बाद गोरी के अंडे से भी बच्चा निकल आता है और फिर पिंकी भी उनके साथ ही रहती है।
दूर किसी जंगल में सब पक्षी बहुत मजे की जिंदगी गुजार रहे थे। मौसम भी ठीक था, इसलिए जंगल में भोजन की कोई कमी ना थी। और फिर अचानक से उन पक्षियों की जिंदगी में एक बड़ी मुसीबत आ जाती है, क्योंकि पास वाले पहाड़ों की गुफा में उल्लू आ गए थे और वो उल्लू अब इन पक्षियों को बहुत तंग करते थे।
तोते भैया, कितनी शांति थी हमारी जिंदगी में, लेकिन इन उल्लुओं ने तो हर तरफ खौफ फैला दिया है। मैं कल जा रही थी नदी की तरफ पानी पीने, लेकिन वहाँ दो उल्लू बैठे हुए थे। उन्होंने मुझे नदी से पानी नहीं पीने दिया।
रानो चिड़िया, ये तो बड़ी परीक्षण आ गई है हम पक्षियों पर, लेकिन हमें अब इसका कोई उपाय सोचना होगा।
तोते भैया, चलो हम कबूतर के पास जाते हैं, शायद वो ही हमें इसका कोई उपाय बता सके।
और फिर वो दोनों कबूतर की तरफ चले जाते हैं।
कबूतर, इतना बड़ा सर है तुम्हारा, तो फिर इतना बड़ा दिमाग भी होगा।
तोते जी, मेरा जितना बड़ा सर है, तुम्हारी नाक अकेली उससे बड़ी है।
अब मजाक छोड़ो तोते, जिस काम से आए हैं वो बात करो।
यार कबूतर, उल्लुओं की वजह से सब परेशान हैं। रानो चिड़िया बता रही है कि अब तो दो उल्लू नदी के पास बैठे हुए हैं और वो किसी पक्षी को नदी से पानी भी नहीं पीने देते।
कबूतर भैया, तुम बताओ अब हमें क्या करना होगा? ऐसे तो जीवन बहुत मुश्किल हो जाएगा। अब पानी पीने दूसरे जंगल रोज तो नहीं जा होगा हम सब पक्षियों से।
चिड़िया और तोते, मैं भी बहुत परेशान हूँ। अभी तो बात पानी तक है, मुझे डर है कि वो उल्लू हमारे घोंसलों को ही ना गिरा दे और हमें मार ही ना दे। हम ऐसा करते हैं कि उन उल्लुओं के पास जाते हैं और उन्हें कहते हैं कि हमें अपने किसी बड़े उल्लू से मिलाए, और फिर उस बड़े उल्लू से पूछते हैं कि आखिर उनके पेट में दर्द क्या है, क्यों वो हम मासूम पक्षियों को तंग कर रहे हैं।
कबूतर भैया, बात तो तुम्हारी ठीक है, हम ऐसा ही करते हैं। और फिर वो तीनों उन उल्लुओं से मिलने नदी की तरफ चले जाते हैं।
तुम फिर आगे। एक बार तुम सब पक्षियों को बताया नहीं कि नदी का पानी सिर्फ हम उल्लुओं के लिए है। तुमने अगर पानी पीना है तो दूसरे जंगल जाओ।
उल्लू जी, हम लंबे समय से रह रहे हैं इस जंगल में, लेकिन आज तक हमें किसी ने भी इस नदी से पानी पीने से नहीं रोका। फिर आप क्यों हमें पानी पीने नहीं देते?
ये हमारे बड़े उल्लू का आदेश है, हम इससे बढ़कर और कुछ नहीं जानते।
बड़ी बड़ी आंखों वाले सुंदर उल्लू जी, आप सच में कितने सुंदर हो। क्या आप हमें बड़े उल्लू से मिला सकते हो? उल्लू अपनी सुंदरता की तारीफ सुनकर बहुत खुश हो जाता है।
हाँ, मैं कर सकता हूँ, मैं मिला देता हूँ तुम पक्षियों को अपने बड़े उल्लू से। आप खुद ही जानकारी ले लो, हम तो अपने बड़ों के आदेश के बाध्य हैं।
और फिर वो सब बड़े उल्लू से मिलने गुफा की तरफ चले जाते हैं।
तुम इन पक्षियों को यहाँ क्यों लेकर आए हो?
सारी नींद खराब कर दी मेरी। आप गुस्से ना हो बड़े उल्लू जी, हम तो बस ये पूछने आए हैं कि आप हमें नदी से पानी क्यों नहीं पीने देते?
ये जंगल और ये पानी अब हमारा है। अब तुम नदी से पानी पियोगे तो क्या तुम्हारा झूठा पानी मैं पीऊंगा? तुम अपना कोई और बंदोबस्त करो।
हम बहुत पुराने वासी हैं इस जंगल के, आप हमें इतना भी कमजोर ना समझें, लेकिन हम लड़ना नहीं चाहते। हमें अपने से ज्यादा अपने छोटे छोटे बच्चों की चिंता है।
सुना था तोते की जबान बड़ी होती है, आज देख भी लिया। कमजोर कौन है ये तुम्हें पता चल जाएगा, बस थोड़ा इंतजार करो तो हम भी फिर देख लेंगे।
उल्लू जी, ये दोनों तो ऐसे ही बोल रहे हैं फजूल में। मैं आपकी मिन्नती करती हूँ, आप प्लीज हमें नदी से पानी पीने दें। ये आपकी बड़ी कृपा होगी हम सब पक्षियों पर।
मेरा दिमाग इस तोते ने और कबूतर ने पहले ही खराब कर दिया है। अब तुम सब पक्षी जा सकते हो, ऐसा ना हो कि मेरे परिवार के दूसरे सदस्य जाग जाएं और तुम्हारे पंख ही नोच लें।
और फिर वो तीनों वहां से चले जाते हैं। आप दोनों ने ऐसे ही लड़ाई शुरू कर दी उस बड़े उल्लू से। चिड़िया, वो हमें कमजोर समझ रहे हैं। हम जितना डरेंगे उनसे वो उतना ही ज्यादा हमें डराएंगे।
मुझे तो बहुत गुस्सा आ रहा था उस गंदी गंदी आंखों वाले उल्लू पर। मेरा तो मन कर रहा था कि दो चोंच मारकर उसकी आंखें ही निकाल दूं।
और फिर रात हो जाती है और सब पक्षी अपने अपने घोंसलों में सो जाते हैं, लेकिन वो उल्लू तो गुस्से से भड़का हुआ था। और फिर जैसे ही रात होती है वो बड़ा उल्लू अपने परिवार से ऐसे कहता है,
सब चलो और गिरा दो उन पक्षियों के घोंसलों को। बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे तोता और कबूतर। हम बताते हैं उन्हें कौन पुराना बासी है इस जंगल में और कौन नया।
और फिर ऐसे कहते हुए वो उल्लू वहाँ से चले जाते हैं और वो उल्लू इकट्ठे होकर पक्षियों पर हमला कर देते हैं और सबसे पहले कबूतर का घोंसला गिरा देते हैं।
शर्म करो उल्लुओ, शर्म करो। मैंने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा? तुम तो कमज़ोर नहीं हो, कर लो जो करना है।
और फिर तोते का घोंसला भी गिरा देते हैं और फिर सब पक्षियों के घोंसलों को गिराकर वो वहाँ से चले जाते और फिर ऐसे ही सुबह हो जाती है। सब पक्षियों का बुरा हाल था और वो बहुत नाराज़ थे। तोते और कबूतर, ये सब तुम दोनों के कारण हुआ है।
चिड़िया, तुम ऐसे अपनी आँखें बंद ना करो। तुम अच्छे से जानती हो हमारा जितना दोष है।
चिड़िया, हम अगर कुछ ना भी बोलते तो फिर भी उन्होंने यही करना था हमारे साथ। लेकिन अब हमें क्या करना होगा? मुझे पक्का विश्वास है कालू कौवे के पास इसका कोई ना कोई उपाय ज़रूर होगा। क्यों ना हम कालू के पास जाएँ? ये हुई ना बात, मेरे तो दिमाग में ये बात आई ही नहीं। हमारा कालू कौवा और गोरी किस दिन काम आएँगे? अब चलो। और फिर वो तीनों कालू कौवे की तरफ़ चले जाते हैं। कालू भैया, आज तो उन उल्लुओं ने हमारे घोंसले ही गिरा दिए हैं।
मुझे पता है रानो, मेरी तरफ़ भी आए थे वो उल्लू। वो तो हम जाग रहे थे। बहुत मुश्किल से गोरी ने मिन्नती करके बचाया अपना घोंसला।
कालू, आज सारी चोरियाँ जो तुमने की हैं हमारी, उनका हिसाब बराबर हो जाए। अगर कोई उपाय निकालो उन उल्लुओं को भगाने का।
तोता जी, मैंने और गोरी ने सारा प्लान तैयार कर रखा है, तुम चिंता ना करो। अब उल्लू मरेंगे और ज़रूर मरेंगे।
वो कैसे कालू भैया?
चिड़िया, हम ऐसे उन उल्लुओं का मुकाबला नहीं कर सकते। हम कमज़ोर हैं और उल्लू बहुत ताकतवर। वो लड़ाई में विशेषज्ञ हैं। हमें ज्ञान से काम लेना होगा। बस जो जो मैं कहता हूँ तुम वैसे वैसे ही करते जाओ। सबसे पहले काम ये कि तुम सब पक्षी मुझे मारो। क्या हुआ कालू जी? मारना उल्लुओं को है और तुम कह रहे हो मुझे मारो।
और फिर गोरी सब पक्षियों को पूरा प्लान बताती है और पक्षी बहुत खुश होते हैं और फिर पक्षी कौवे को मारना शुरू कर देते हैं और कौवे के सर से थोड़ा खून भी निकाल देते हैं और फिर कौवा सीधा उन उल्लुओं की तरफ़ चला जाता है और उन उल्लुओं की गुफा के बाहर एक पेड़ पर बैठ जाता है और फिर शाम हो जाती है और उल्लू भी सोकर उठ जाते हैं और फिर कौवा उन उल्लुओं के पास जाता है।
कौवे, तुम्हारे ये चोटें कैसे लगी? उल्लू जी, आप मुझे अपने आश्रय में ले लें। जो दुश्मन आपके हैं वही मेरे हैं। मुझे उन पक्षियों ने बहुत ज़्यादा मारा है और आपने जो उनके घोंसले गिराए हैं, सारा गुस्सा उन्होंने मुझ पर निकाला है।
वो क्यों कौवे? उन्होंने तुम्हें क्यों मारा? कहते थे तुम उल्लुओं के दोस्त हो, इसलिए। अब मैं भी वापस नहीं जाऊंगा। आप मुझे सामने उस बड़े पेड़ पर अपना घोंसला बनाने की अनुमति दे दें। अगर वो पक्षी मुझे आपका दोस्त कहते हैं तो अब मैं भी उन पक्षियों को ये दोस्ती निभा कर दिखाऊंगा।
और फिर ऐसे वो उल्लू मान जाते हैं और कौवा सामने पेड़ पर अपना घोंसला बनाना शुरू करता है। हम्म, तो सुबह के समय सारे उल्लू गुफा में सोने के लिए आ जाते हैं। वो कौवा सामने पेड़ पर सो जाता है और उन उल्लुओं के आने और जाने पर पूरी नज़र रखता है। और फिर ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और कौवा अच्छे से जांच कर लेता है कि उल्लू किस समय क्या करते हैं, सोते कब हैं, जागते कब हैं और शिकार पर किस समय जाते हैं। और कौवा अच्छे से अंदाजा लगा लेता है कि उल्लुओं के परिवार के कुल मिलाकर सात सदस्य हैं। और फिर एक दिन जब सारे उल्लू गुफा में सोए हुए होते हैं तो कौवा चुपके से जंगल में अपने पक्षियों के पास जाता है।
रानो चिड़िया, अब समय करीब आ गया है उन उल्लुओं से हिसाब बराबर करने का। मैंने घोंसला बनाने के बहाने ढेर सारी लकड़ियां इकट्ठी कर ली हैं और ये भी देख लिया है कि वो सात उल्लू हैं। कल दोपहर को जब वो सातों सोए हुए होंगे तो तुम सब पक्षी भी आ जाना उस गुफा के पास। बाकी का प्लान मैं वहां ही बताऊंगा।
और फिर कौवा चुपके से वापस जाकर अपना घोंसला बनाने का काम शुरू कर देता है और फिर शाम हो जाती है और सब उल्लू जाग जाते हैं।
तैयार हो मेरे परिवार के सदस्यों? हम तैयार हैं। तो फिर चलो, आज रात एक बड़ा शिकार करना है।
और फिर जैसे ही बड़ा उल्लू बाहर निकलता है, कौवे को देखकर उसके पास आ जाता है।
कौवे, ये इतनी सारी लकड़ियां क्या करनी है? कहीं कोई प्लान तो नहीं बना रहे तुम? उल्लू जी, आपका दोस्त हूँ और दोस्त पर शक नहीं करते। ये लकड़ियां तो मैंने अपना घोंसला बनाने के लिए इकट्ठी की हुई हैं। मैं तो मजाक कर रहा था।
और फिर सब उल्लू रात होने के साथ ही शिकार पर निकल जाते हैं।
अब तो कल ही बताऊंगा तुम्हें उल्लू जी, मुझे भी कालू कौवा कहते हैं।
तोते भैया, सुबह बुलाया है कालू ने सब पक्षियों को। तुम ऐसा करो, कबूतर को भी बता दो कि कल सुबह होते ही गुफा की तरफ जाना है। और फिर ऐसे ही सुबह हो जाती है और उल्लू भी अपने मिशन से वापस आ जाते हैं और गुफा में जाते ही सो जाते हैं। कालू बेचैनी से बैठा इंतजार कर रहा था और फिर बाकी पक्षी भी आ जाते हैं।
अब जल्दी से इन लकड़ियों को गुफा के मुंह पर रख दो।
और फिर सब पक्षी जल्दी से वो लकड़ियां उस गुफा के मुंह पर रख देते हैं और कालू जल्दी से उन लकड़ियों को आग लगा देता है और फिर सब उल्लू गुफा के अंदर ही मर जाते हैं और सब पक्षी बहुत खुश हो जाते हैं।
और कालू कौवे की बहुत ज़्यादा परिभाषा करते हैं। इस कहानी से हमें सीख मिलती है, हमें हमेशा ज्ञान से काम लेना चाहिए। कितनी भी बड़ी परीक्षा हो, हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, क्योंकि जीत हमेशा अच्छाई की होती है।